पानी जिन्दगी का आधार है, हमारे शरीर का दो तिहाई हिस्सा है और केल्सियम, एबम, मेगनिसियम समेथ कई जरूरी मिनरल्स का श्रोत है इसका क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों प्रापर होने चाहिए तो आम तोर पे लोगों का मानना होता है कि अगर पानी देखने में सही है और पीने में मीठा है तो क्वालिटी ठीक है और इसलिए आजकल बहुत सारे लोग आरो वाटर और बाटल वाटर की तरफ सिफ्ट हो गए हैं लेकिन इससे problem और बढ़ गई है और इतनी बढ़ गई है कि WHO को एक warning जारी करनी पड़ी है पिछले साल कोलकता में जो भी जितने branded waters आते हैं उनका compression वहां के नलके के पानी के साथ किया गया था और पाया ये गया कि नलके का पानी जादा सिहत मन्द है RO और bottled water में तीन बड़ी problems होती है पहली problem TDS की, दूसरी minerals की और तीसरी problems plastics की TDS मतलब total dissolved solid की पानी में क्या-क्या गुला है, कितना गुला है अगर पानी का TDS कम हो तो पानी hypotonic होता है अगर TDS जादा हो तो hypertonic पीने के पानी को ना तो बहुत जादा hypertonic होना चाहिए ना बहुत जादा hypotonic और सबसे बढ़िया tonicity मिलती है 350 TDS पे वैसे 200 से 500 की पूरी range ही बढ़िया है और 1000 TDS तक का पानी पिया जा सकता है पानी का TDS 100 से कम नहीं होना चाहिए क्योंकि 100 से कम के TDS का पानी बहुत जादा hypotonic होता है और इतना hypotonic water जो body का एक balance होता है जिसको homeostasis कहते हैं उसको गलबड कर देता है और homeostasis गलबड होने से कई बीमारियां हो जाती है cardiovascular diseases से लेके hair fall तक लंबी list है और WHO को warning इसलिए जारी करनी पड़ी कि RO और bottled water पीने वाले 99% लोग 100 से नीचे का TDS का पानी पी रहे हैं और यह सब हो रहा है स्वात के चकर में क्योंकि 75 से 65 के बीच में पानी का स्वात सबसे मीठा होता है और जहां तक minerals का मामला है तो जब RO membrane से पानी filter होता है तो बहुत सारे minerals निकल जाते हैं मतलब पानी के 90% minerals कम हो जाते हैं और यही हाल bottled water का है अब मजे की बात यह है कि bottled water को आम तोर पर mineral water कहा जाता है जबकि स्थिती एकदम उल्टी है उसमें minerals बहुत कम हैं वो demineral है और यह बीच में एक legal issue भी हो गया था और उसके बात से यह हुआ कि जो भी branded water बनाने वाले हैं उन्होंने mineral water लिखने की जगे package water लिखना शुरू कर दिया लेकिन आम जनता को अभी भी यही लगता है कि bottled water mineral water है और जहां तक यह जो प्लास्टिक की बात है तो क्या होता है कि जब RO membrane से बहुत pressure से पानी filter होता है तो काफी plastic उसमें घुल जाता है और ऐसे ही जब bottle में पानी बहुत दिन रखा रहता है कई हपते कई महिने तो भी plastic उसमें घुलता है और यह घुलना इसलिए जादा होता है क्योंकि 100 से कम के TDS का पानी बहुत जादा aggressive होता है हाइपोटोनिक होने के बज़े से कई जीदों को वो घुलता है और यह dissolved plastic खतरनाक है कैंसर समेत कई बीमारियां कर सकता है अब solutions की बात कर लेते हैं तो पहली चीज तो यह कि बॉटल वाटर बिल्कुल पीना बंद कर दें और दूसरी चीज आप अपने घर के पानी का TDS चेक करें अगर TDS 900 से जादा है तो आरो लगा लें और आरो का output का जो TDS है उसको साड़े 300 पर रखें 900 से कम TDS पे आरो लगाना sensible नहीं है क्योंकि उससे जो स्वाद का फायदा होता है उसके तुलना में जो dissolved plastic है उनका नुकसान जादा है तीसरा काम ये करें कि पानी को मिट्टी के घड़े में रखें और घड़े को ऐसी जगे रखें जहां पे धूप आती हो और हवा आती हो घड़ा बहुत कमाल की चीज है अगर पानी का TDS जादा है तो घड़ा थोड़े minerals निकाल लेता है और अगर TDS कम है तो अपनी तरफ से मिला देता है और जब उसको हम खुली हवा में धूप में रखते हैं तो पानी अच्छी तरीके से oxygenate और sanitize हो जाता है घड़े के पानी का मुकावला कोई नहीं है अब बात कर लेते हैं quantity की कितना पानी पीएं, कब कब पीएं और कैसे पीएं तो हमको रोज धाई लीटर पानी की जरुरत होती है अगर हम इससे कम पानी पीएं तो कई problem होती है जिसमें से पहली problem यह है कि हमारी body water retain कर लेती है एक बिल्कुल उल्टी सी चीज है जब आप पानी कम पीते हैं तो body water retain करती है और retain करने से बजन तो बलता ही है और भी problems होती है इसके अलावा अगर कम पानी पी रहे हैं तो kidney stone यानि की पत्री हो सकती है और constipation भी हो जाता है तो 10 से 12 गिलास पानी हमें पीना चाहिए अब पानी पीने में ये ध्यान रखना चाहिए कि थोड़ा थोड़ा पानी पीना ठीक नहीं है काइदे से एक बार में दो गिलास पानी पीना चाहिए तो हम ऐसा कर लें कि दिन भर में पाँच बार में दो दो करके 10 गिलास पानी पी ले खाना खाने को और पानी पीने को भी मिक्स नहीं करना चाहिए जब खाना खा रहे हैं तो खाना खाएं और जब पानी पी रहे हैं तो पानी पी हैं और आखरी सलाह ये है कि अगर मजबूत बनना है चतुर सुजान बनना है तो हमें घाट-घाट का पानी पीना चाहिए अपनी बॉटल लटका के घूमना ठीक नहीं है सोचिए जब हमारी सासे साजा हवा में हो सकती तो हमारा पानी साजा क्यों नहीं हो सकता है अगर कहीं का पानी खराब भी हुआ तो क्या होगा ज्यादा से ज्यादा डाइरिया होगा जो बॉटल लॉटर के कैंसर जितना खतरनाक तो नहीं है ज्यादा खतरनाक तो